नमस्कार, मैं नीलम राजप्रोई, लेक्चरर सीडी डी एम, गवर्मेंट मुमेंट पॉल्टेक्निक कॉलेज बीकानिर आज त्योरी ओफ फैशन फाइनलियर के सब्जेक्ट सीडी 303 कूड नंबर में हम फैशन ट्रेंड्स के बारे में जानेंगे फैशन ट्रेंड्स एक पर्टिकुलर स्टाइल का एक निश्चित समय या समय के एक निश्चित भाग में जब वो पॉपिलर होते हैं तो वो फैशन ट्रेंड बनता है यानि कि the direction fashion is taking is called a trend जिस direction में फैशन जा रहा है एक निश्चित समय में वो ट्रेंड है एक ही समय में कई trend हो सकते हैं और उन्हें अपनाने का अलग-अलग star हो सकता है जब कोई फैशन बहुत प्रसिद्ध होता है पॉपिलर होता है तो वो incoming trend बन जाता है और जब उसकी प्रसिद्धी थोड़े समय में धूमिल होने लगती है जैसा कि fashion के साथ अकसर होता है फैशनेबल वस्तु में बनाने वाले और उन्हें बेचने वाले लोगों का व्यवसाय उनकी fashion को पहचानने की जो शमता है या वर्तमान और भविश्य के fashion trend का पूर्वानुमान लगाने की जो शमता है उस पर निर्भर करता है यह fashion forecasting, fashion trends की जो forecasting जो पूर्वानुमान लगाते हैं एक विशिष्टी योग्यता वाले फैशन के प्रतेक पहलू का ज्यान रखने वाले पेशेवर लोगों द्वारा किया जाता है लोगों का जीवन इस्तर, वातावरण, व्यावसाय, आर्थिक व सामाजिक इस्तर वे तत्य हैं जो की उभभुकताओं की चयन वा खरीदने की आदत को प्रभावित करते हैं हम जैसी जगे पे रहेंगे, जैसा हमारा जीवन इस्तर होगा, व्यावसाय होगा हमारा या आर्थिक व सामाजिक इस्तर होगे की हम कितना financially strong हैं, किस तरह के समाज में हम रहते हैं, हमारा इस्तर क्या है, उसके according हमारी fashion को अपनाने की, उसके trends को खरीदने की शमता निधारि होती है, देश की आर्थिक व सामाजिक इस्तितियां भी इसमें प्रभावी कारक होती है, किसी fashion trend को आगे लाने में, fashion व्यावसाय में पेशिवर लोग जो होते हैं, वो इन इस्तितियों का, इनका अच्छे से अध्यान कर, आगे बढ़ने के नए तरीके खोज निकालते हैं और इन तरीकों की सहायता से वे अभी जो चल रहा है या आने वाला जो fashion trend है, उसको पहचानते हैं और उसका prediction करते हैं, इस तरह से कोई fashion, एक trendy हो जाता है, incoming fashion होता है और थोड़े समय बाद वो fade होने पे outgoing fashion trend हो जाता है, धन्यवाद